है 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 कि देखे लागरित्मिक फंक्शन को बोलेंगे वाइक वास्टू लॉग और यह बेस वैलियो की कंडिशन होती है यहां पर एक्स की कंडिशन होती है कि एक्स गटर देन जीरो होना चाहिए और जो बेस है बेस का ऐसा होता है कि बेस शुट भी गटर देन जीरो एंड एक कैनाट बी एक्वल टू वन बेस वन नहीं हो सकता यह दो केसे हैं यह अपने यह अपने 11 में देखे थे अभी मैं इनके खाली ग्राफ जो है वापस लूँगा और डॉमें रेंज हम इसका समझेंगे लॉग लॉग X का ग्राफ लॉग X का ग्राफ वन एस अदर देन 0 यह ग्या दन ओन ट्री तन वन पै यह ग्रा पनता है यह ग्राफ यूग मैं तो स्टेक्ष प्रफ जलेगा यह था जिब्रस ए इस प्ह जा जश्ट प्र वन बेस दन गट दन लुट ए इस नहीं च्रॉप्य यह बेस लाइज बिट्विन जीरो टू वन तो इसका जो ग्राफ है वो इस तरह का डिक्रीजिंग ग्राफ होता है इसमें भी कुछ पाइंट्स हैं वह आप देख सकेगें कि इसकी इनिक्विलिटी और वो सारे रिजल्ट हमें देखना है हो जाएगा क्योंकि ये ग्राफ एक्षिक्टिस से एक्षिक्टिस के राइट इन साइड में खाली बना हुआ है और ये जीरो वैल्यू भी नहीं लेता लॉग जीरो नॉट डिफाइन वैल्यू होती है तो वो हमें पता है तो इसका डॉमेन लिखेंगे एक्स बिलॉंग्स ट जिरो टॉ इन पाइने एक्स बिलॉंग्स टुञ्फिक्ट रेंज जो आप लिखेंगे इसकी भी माइनास इंपार टक जाएगी ठीक है तो रेंज जो होती है इसकी यज बिलॉंग्स टू आर होती है ऐसा दोनों ही ग्राफ के वहीं सेम elektrous गते है इस में टॉमेंस एक पॉइंट और जो डिस्स करना चाहरा हूँ वह यह कि जब हम inequality में देखें कैसे देखते हैं यहाँ पर क्या है माल लीजे कोई point है यह तो 10 point था और इस पर आपने point x1 लिया और x2 लिया अब देखें x1 छोटी value है x2 से x1 smaller है x2 से x1 is less than x2 ठीक है और log के graph पर बना रहे हैं तो यहाँ जो इसका corresponding log x1 आएगा और इस पर आएगा log x2 यहाँ पर value होगी इसकी log x2 तो क्यों होगा log x2 बड़ा होगा log x1 छोटा ही होगा graphically यह चीज में मालूम चल रही है तो हम बोलेंगे so you can write the log of x1 is less than log of x2 with the base a, with the base a यह वो base जिसमें base greater than 1 है base यदी greater than 1 है तो देखें log में क्या होता है यह inequality का result है कि अगर base greater than 1 होगा और इसमें log लगाएंगे तो sign of inequality change नहीं होता या मालीजे उसका opposite process करो anti-log दोनों तरफ लो anti-log लेने पर log हट जाता है दोनों तरफ तो भी sign change नहीं होगा तो when base is greater than 1 तो यह position होती है यहां पर देखिए situation change हो जाएगी इसमें इसमें क्या होगा कि मालीजे x1 है यहां पर x1 है और इधर एक x2 है तो अब आप देखिए x1 value यह चोटी है x1 is less than x2 x1 is less than x1 point यहां है और x2 point इधर है so x1 less than x2 है लेकिन x1 पर log की जो value है वो यह वाली आ रही है log x1 आ रहे है और x2 पर यह value आ रही है यह आएगा log of x2 with a base e और यह उस base की बात चलरी जब base 0 to 1 के बीच में हो base जब 0 to 1 के बीच में होगा this base is lying between 0 to 1 at that time what is there at that time means यहां पर sign of inequality change करता है हम जो यह बात बोलते हैं कि जब base less than 1 होता है या 0 to 1 के बीच में होता है तो log में, inequality में, जब log लगाते हैं या हटाते हैं तो sign of inequality change करता है तो change करता है उस चीज़ को graphically समझ सकते हैं graph में ऐसा हो रहा है तो यहां पर क्या था, x1 less than x2 था लेकिन जब log लगाया log लगाया log x1 हो गया और इदर हो गया log x2 हो गया, तो log x1 की value देखिए उपर है log x2 की value नीचे है तो आप बोलेंगे log x1 greater than log x2 हुआ log, so this is with the base a, this is with the base a, when base is lying between 0 to 1. तो नीच्विलिटी का important result है कि जब इस तरह की बात आती है, नीच्विलिटी में log लगाएंगे या log हटाएंगे, कि कि एंटी-log लेंगे, so in that both the cases, what happens when the base is lying between 0 to 1, sign of inequality changes, right? कि अर्ड़ खिरे छोर्ड़ बातु तो तरह रेंगा, कि अर्ड़ोई बेता है, झाल झाल